अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम ये ट्रेंडी Afghani Shalwar की cutting and stitching करना सीखेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा आसान है और ये सलवार आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में भी है। तो सीखिए मेरे साथ ये सलवार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर Cotton fabric यूज़ किया है, टोटल दो मीटर है। इससे हम अपनी Afghani Shalwar बनाएंगे। तो सबसे पहले तो आपको fabric को पूरा ओपन करके रख लेना है। तो इस तरीके से ओपन करने के बाद अब आपने एक साइड से इसको फोल्ड करना है, जितना आपने चाहिए होगा उतना ही fabric को फोल्ड कर लें। तो मैंने इतना fabric फोल्ड कर कर रखा है। अब आपको देखिए तरीका समझना है। सबसे पहले तो हमारी जो लेंथ है छत्तीस इंच है, तो फाइव इंच की हमारी बेल्ट जाएगी। मैंने इंची टेप बाहर की साइड निकाल दिया है फाइव इंच का। उसके बाद देखिए थ्री इंच का जो है हमारा पट्टा लगेगा, यानी कि मोरी बनेगी थ्री इंच की। तो ये थ्री इंच देखिए इधर की साइड आ गया है। अब जो हम विदाउट अगर बेल्ट और मोरी के नापेंगे तो टोटल उनतीस इंच आता है। तो उसके हिसाब से आपने किसी भी साइज़ की सलवार बना सकते हो। फाइव इंच मैंने इंची टेप बाहर की साइड निकाल दिया और थ्री इंच का हम पट्टा लगाएंगे वो भी लगा लिया है। और टोटल जो हुआ ये उनतीस इंच हुआ, तो उनतीस इंच का ही हम कट करेंगे। बाद में मोरी और बेल्ट लगने के बाद छत्तीस इंच आ जाएगा। अच्छा, अब आपने जब नाप ही लिया है तो उसके बाद आप ये fabric को कट कर दें, यहाँ से बिल्कुल अलग कर दें। जितनी आपको लेंथ चाहिए होती है उतना आप फोल्ड करके रख लीजिएगा और उसके बाद जितना fabric बचता है उसको कट कर दें। इसमें से हम बेल्ट और मोरी के लिए यूज़ करेंगे। अब देखिए जो हमने कट किया था तो इधर से हमारी लंबाई है। अब ऐसे आपने फोल्ड कर कर इसको रख लेना है इस तरीके से। अब फोल्ड करने के बाद देखिए मैं आपको दिखाऊं, यहाँ से देखिए बंद हिस्सा है दोनों, और इधर से ओपन है और इधर से भी ओपन है। इधर से बंद साइड है, जो मेरी वाली साइड है वो बंद रहेगी। अब इसकी चौड़ाई होगी तकरीबन बाईस इंच की चौड़ाई होगी fabric की। उसके बाद फाइव इंच का बेल्ट आप निकाल दें बाहर की साइड और उसके बाद देखिए Crotch Area जितना भी आता है उतना ले लें। तो बारह इंच का Crotch Area है, मैं यहाँ पर बारह इंच का निशान लगा रही हूँ Crotch Area का। उसके बाद देखिए सबसे पहले आपने क्या करना है, अब यहाँ पर मोरी का निशान लगाना है। तो जितनी मोरी तैयार रखनी है उतना निशान लगा लें। तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच की मोरी तैयार रखूँगी मैं। उसके बाद इसमें एक्स्ट्रा ले लीजिएगा, तो मैं यहाँ पर नाइन एट इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। तो इसमें हम गैदरिंग बनाएंगे तो उसके लिए हमने एक्स्ट्रा लिया है। और उसके बाद यहाँ से देखिए Crotch Area से मोरी का इस तरीके से ऐसे निशान लगा दें और ये अब हमारे निशान कंप्लीट हो चुके हैं। तो इन निशानों पर अच्छे से आपने कट कर लेना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से करना और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। और पहले से ही किया हुआ है तो उसके लिए thank you so much. तो अभी देखिए हमने सलवार को अच्छे से कट कर दिया है। उसके बाद इसको ओपन करना है। अब ये वाली साइड जो बंद है तो इसको ओपन कर लेना है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं।
तो अब ये दो हिस्से हो गए हैं। अब आपने करना क्या है, सबसे पहले Crotch एरिया पर सिलाई लगानी है। तो देखिए यहाँ पर ऐसे दोनों साइड Crotch एरिया पर सिलाई लगा लेनी है। तो अभी मैंने यहाँ पर सिलाइयाँ लगा ली हैं, डबल करके सिलाई लगाई है। उसके बाद देखिए ऐसे करना है। अब यहाँ पर हम इसमें गैदरिंग डालेंगे। तो जैसे कि नॉर्मल सलवार में हम गैदरिंग डालते हैं उसी तरीके से आप इसमें प्लेट्स डाल लीजिएगा। तो बैक साइड की साइड जो है दो प्लेट्स डलेंगे और यहाँ पर देखिए ऐसे प्लेट डलेंगी, जैसे हम सलवार में डालते हैं ना प्लेट्स, उसी तरीके से डालना है। तो देखिए मैंने ऐसे प्लेट्स डाली हैं और बैक साइड हमारी दो प्लेट आ गई हैं। उसके बाद आपने बेल्ट कटिंग करनी है। तो यहाँ पर पूरी जो बेल्ट हमें तैयार रखनी है बीस इंच की रखनी है। तो आपने इस तरीके से fabric को फोल्ड करना है। अब जो भी गैदरिंग बनकर आई है उसकी कमर नाप लेना है, बीस इंच है। तो आपने देखिए किस तरीके से कट करना है। यहाँ से ये सिल गया। अब यहाँ पर देखिए बीस इंच रखना है और एक इंच और एक्स्ट्रा ले लेना है। दोनों साइड एक एक इंच का एक्स्ट्रा लेंगे हम, जो मार्जिन में जाएगा यानी कि सिलाई में जाएगा जो मार्जिन, यहाँ से हम फोल्ड कर लेंगे। टोटल जो हमारी बेल्ट है तो आठ इंच की इसकी चौड़ाई होगी और इक्कीस इंच की इसकी लेंथ होगी। उसके बाद यहाँ से ये देखिए ओपन कर लें तो दो हिस्से हो जाते हैं। अब यहाँ पर आपने सिलाइयाँ लगानी हैं और जैसे नॉर्मल तरीके से हम बेल्ट लगाते हैं सलवार में उसी तरीके से लगा लेनी है। तो मैंने यहाँ पर बेल्ट लगा ली है और लास्टिक लगाने का तरीका भी मैंने बताया हुआ है अपने चैनल पर। अब यहाँ पर देखिए मोरी के लिए मैंने यहाँ पर बुकरम को पेस्टिंग पेपर लिया हुआ है, मैंने इसको चिपका लिया है fabric पर। उसके बाद यहाँ पर इसकी लेंथ है चौदह इंच और चौड़ाई है साढ़े तीन इंच की और आधा आधा इंच का मार्जिन हमने छोड़ते हुए बाकी का मार्जिन कट कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगी। आप किसी भी तरीके से यहाँ पर जो है design बना सकते हो मोरी पर। तो मैं यहाँ पर सीधी सीधी लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, अपने एक अंदाजे से मैं यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। आप चाहें तो एक इंच का गैप रख सकते हो, आधा इंच का रख सकते हो, तो यहाँ पर आधे इंच का ही है तकरीबन। उसके बाद ये लेस ले ली है, तो यहाँ पर देखिए सीधी सीधी इस तरीके से हम लेस लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर देखिए अभी लेस कंप्लीट कर दी है, जिस तरीके से भी लगानी हो आपने ऐसे लगा लेनी है। उसके बाद इसी की साइज़ का एक fabric आपने कट कर लेना है। सबसे पहले जो धागे वगैरह हैं वो कट कर लें। अब देखिए सेम साइज़ का हमने fabric कट करना है, इसको ऊपर इस तरीके से रखना है और यहाँ पर देखिए पलटते हुए आपने ऐसे जहाँ पर बुकरम आता है ना वहीं पर आपने सिलाइयाँ लगानी है। बुकरम के किनारे किनारे पर आप सिलाइयाँ लगा लें। तो यहाँ पर अच्छे से आपने ऐसे सिलाई लगा लेनी है किनारे पर। और उसके बाद जब सिलाई कंप्लीट हो जाए तो यहाँ पर आपने नोचेस लगाने हैं, सिलाई ना कट जाए ये आपको ध्यान रखना है। और नोचेस वगैरह यहाँ पर लगा लेना है ताकि हम इसको फोल्ड करें तो झोल ना आए। अब उसके बाद देखिए अंदर की साइड ये fabric को करते हुए यहाँ पर देखिए ऐसे यहाँ पर सिलाइयाँ लगा लेनी है आपने। तो सिलाई लगाने का तरीका देखिए आप, यहाँ से जो नीचे वाला fabric है उसको देखिए ऐसे खींचते जाएं ताकि ये बाहर की साइड नज़र ना आए। एक हाथ से खींचते जाएं fabric को, नीचे वाले fabric को, और एक हाथ से आप ऊपर वाला fabric संभालते जाइए और ऐसे इस पर अच्छे से सिलाइयाँ लगा लें।
तो मैं कच्ची सिलाई लगा रही हूँ क्योंकि ऊपर से हम जो है लेस का यूज़ करेंगे, तो इस वजह से मैं यहाँ पर रफली सिलाई कर रही हूँ। और देखिए मैंने अभी सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब कंप्लीट करने के बाद आपने क्या करना है, एक साइड से fabric को और फोल्ड कर लीजिए। तो यहाँ से हम देखिए ऐसे फोल्ड कर लेंगे ताकि हम जब अपनी मोरी को अटैच करें सलवार में तो काफ़ी इजीली ये अटैच हो जाए। तो इसको आप कच्चा जो है फोल्ड कर लें, अच्छे से इसको फोल्ड ज़रूर से कर लीजिएगा। और जब ये फोल्ड हो जाए फिर आपने क्या करना है, इस पर एक नोचिस लगाना है, बीचों बीच एक सेंटर का निशान लगा देना है। तो मैंने यहाँ पर सेंटर का निशान लगा लिया है, उसके बराबर से एक चौक्स का निशान लगा लिया है ताकि हम सिलाई लगाएं तो हमें पता रहे कि इतनी दूरी पर सिलाई लगेगी। अब आपने सलवार लेनी है, उस पर भी नोचिस लगा लेना है बीचों बीच का। सलवार की सीधी साइड से आपने जो है मोरी को रखना है, बुकरम रॉन्ग साइड चला जाएगा देखिए। और ऊपर की साइड से बीचों बीच पहले आपने एक जो है पिनअप भी आप कर सकते हो या फिर कच्ची सिलाई कर लें इसको रोकने के लिए। और बाकी का जो fabric बचता है उसमें ऐसे प्लेट्स डाल दें। आप चाहें तो गैदरिंग भी डाल सकते हो सुई से, जैसे हम छोटी-छोटी यहाँ पर प्लेट्स डालते हैं उस तरीके से भी डाल सकते हो या बॉक्स वाली प्लेट भी डाल सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। तो फ़िलहाल तो यहाँ पर मैं नॉर्मल तरीके से प्लेट डाल रही हूँ। तो ऐसे आधा आधा इंच का मार्जिन लेते जाएँ और यहाँ पर देखिए ऐसे दूरी बनाते हुए, इतनी दूरी बनाते हुए हम प्लेट्स डाल देंगे। तो चलिए अच्छे से यहाँ पर डाल लेते हैं प्लेट। और आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें। अब देखिए सेंटर तक हम आ गए हैं, तो इधर की साइड भी आपने एक ही साइड आपने करके जो है प्लेट डालनी है, डायरेक्शन एक ही होना चाहिए, अलटना पलटना नहीं है। तो एक ही साइड करके हम प्लेट डालेंगे। देखिए प्लेट्स को जो है आप दो तीन एक साथ में डाल लें और हाथों से इस तरीके से देखिए उंगलियों की सहायता से आप ऐसे प्लेट्स को जो है दबा लें ताकि अच्छे से एक ही बार में सिलाई लग जाए। तो देखिए मैंने यहाँ पर बना ली है प्लेट और उसके बाद यहाँ पर ऐसे हाथों से दबा लिया, बीच की फिंगर आपने रख ली है और सिलाई को चला देनी है। उसके बाद देखिए कंप्लीट हो जाता है। अब ये जो पट्टा है ये ऊपर की साइड इस तरीके से आ जाता है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिलाई कर लेंगे ऊपर की साइड। तो यहाँ पर भी मैं कच्ची सिलाई ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हम ऊपर से लेस लगाएंगे तो उसके लिए हमें छोटी सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप ऐसे ही रफली सिलाई यहाँ पर कर लीजिएगा। तो ऐसे कंप्लीट हमारी सिलाई हो चुकी है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर लेस लगा लेनी है। तो मैं ये लेस लगा रही हूँ जो हमने मोरी पर यूज़ की है, उसी को हम ऐसे साइड से लगा।
तो देखिए लेस भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, लग गई है दोनों साइड। उसके बाद आप मोरी को बंद कर लीजिए। जिस तरीके से नॉर्मल सिलाई हम लगाते हैं और ऐसे ही हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है, मोरी को बंद कर लिया है। तो ये हमारी सलवार का लुक है टोटल इस तरीके से आ गया है। प्रेस व्रेस करके अच्छे से आप सेट कर लीजिएगा। उसके बाद पहनने के बाद लुक कुछ इस तरीके से आता है। तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बताएं। मैं मिलती हूँ आपसे और अच्छी वीडियो के साथ। और आपको क्या सीखना है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बता दिया करें ताकि मुझे एक आइडिया हो जाए। तो फ़िलहाल तो आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।